आज की ये कहानी neiphiu रियो की है और वर्तमान में ये नागालैंड के चीफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री हैं। और neiphiu रियो को आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। कुछ और पिक्चर देख लीजिए, ये भी आप देखिए उन्हीं की पिक्चर है। इनके बारे में जानने से पहले एक बार आप लोग नागालैंड को देख लीजिए। देखिए ये हमारा प्यारा भारत है और इसमें आप देखेंगे ये नागालैंड आपको देखने को मिलेगा। कोहिमा इसकी राजधानी है और आप देखेंगे कि 1 दिसंबर उन्नीस में नागालैंड को राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर से लगती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसकी म्यांमार से लगती है। और यहाँ आप देखेंगे विधानसभा में 60 सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में एक सीट है। और नागालैंड के अगर हम लोग क्षेत्रफल की बात करें एरिया की, तो सोलह हजार पाँच सौ उन्यासी वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। कितना? सोलह हजार पाँच सौ उन्यासी वर्ग किलोमीटर में आपका नागालैंड फैला हुआ है। neiphiu रियो nagaland के अंगामी नागा जनजाति से संबंधित है। उनका जन्म 11 नवंबर 1950 को कोहिमा जिले के तोफेमा गांव में हुआ था। neiphiu रियो के पिता स्वर्गीय श्री गुलहौली रियो थे। neiphiu रियो ने अपनी शिक्षा बैप्टिस्ट इंग्लिश स्कूल कोहिमा और सैनिक स्कूल पुरुलिया से प्राप्त की है। इसके बाद neiphiu रियो ने दार्जिलिंग के सेंट जोसेफ कॉलेज में अध्ययन किया और बीए की degree Kohima arts of college से प्राप्त की है। और आप देखते हैं कि neiphiu रियो विवाहित हैं और इनकी जीवन संगिनी केसा रियो और उनके पांच बेटियां और आप देखेंगे एक बेटा है। और अगर हम लोग neiphiu रियो के राजनीतिक कैरियर की बात करें, पॉलिटिकल सफर की, तो आप देखिए neiphiu रियो ने बहुत ही कम उम्र में राजनीति के क्षेत्र में प्रवेश किया और अपने स्कूल और कॉलेज के दिनों से वह एक सक्रिय छात्र नेता थे। neiphiu रियो ने नागालैंड के मुख्यमंत्री बनने से पहले कई प्रतिष्ठित संगठनों का नेतृत्व भी किया है, कई संगठनों से जुड़े रहे हैं। neiphiu रियो एक सक्रिय युवा नेता थे। सन 1974 में उन्होंने यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट कोहिमा जिला के अध्यक्ष के रूप में काम किया था। फिर आप देखेंगे साल 1976 में neiphiu रियो को यूडीएफ यूथ बैंक नागालैंड का अध्यक्ष बनाया गया था। फिर आप देखिए neiphiu रियो ने उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ सतासी तक उत्तरी क्षेत्र हंगामी परिषद के अध्यक्ष के रूप में काम किया है। फिर आप देखिए उन्नीस सौ तिरानवे में वह अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सदस्य बन जाते हैं। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ नवासी में उत्तरी अंगामी द्वितीय निर्वाचन क्षेत्र से नागालैंड विधानसभा के लिए कांग्रेस के उम्मीदवार के रूप में चुने गए और खेल, स्कूल शिक्षा, कला और संस्कृति और उच्च शिक्षा मंत्री के रूप में नियुक्त किए गए। और अगर आपको लोकसभा या विधानसभा का सदस्य बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं है। और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, मतदाता बन चुके होंगे और आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। इस चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में आप लोगों को हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ सतासी तक उत्तरी क्षेत्र अंगामी परिषद के अध्यक्ष के रूप में काम किया। उन्नीस अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सदस्य बन जाते हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में निर्माण एवं आवास मंत्री के रूप में काम किया। उन्नीस सौ अंठानवे में नागालैंड के गृह मंत्री नियुक्त किए जाते हैं। फिर आप देखिए 2002 में सितंबर में नागालैंड गृह मंत्रालय से इस्तीफा दे देते हैं। 2002 में नवंबर में नागालैंड विधानसभा से इस्तीफा दे देते हैं। फिर आप देखिए 2003 में 6 मार्च को नागालैंड के मुख्यमंत्री पद की शपथ ले लेते हैं। फिर आप देखते हैं कि 2008 में 3 जनवरी को मुख्यमंत्री पर पद से बर्खास्त हो जाते हैं और नागालैंड में राष्ट्रपति द्वारा लगाए गए फैसले के बाद आप देखते हैं कि बारह मार्च को डीएनए के नेता के रूप में विधानसभा के लिए फिर से चुने गए और नागालैंड के मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किए गए। फिर आप देखिए 2013 में तीसरे कार्यकाल के लिए नागालैंड के मुख्यमंत्री के रूप में फिर से बनते हैं। फिर 2014 में सितंबर में उत्तरी पूर्व क्षेत्र विकास मंत्रालय की सलाहकार समिति के सदस्य के रूप में नियुक्त होते हैं। 2014 से 2016 तक कोयला और इस्पात पर स्थायी समिति के सदस्य बनते हैं। 2014 से 2018 तक लोक लेखा समिति के सदस्य रहते हैं। 2015 से 2018 तक कृषि पर स्थायी समिति के सदस्य रहते हैं। 2018 में टीआर जेलियांग के बाद नागालैंड के मुख्यमंत्री फिर से बनते हैं। और 2023 में आप देखते हैं कि चुनाव होता है और पांचवी बार नागालैंड के मुख्यमंत्री की पद पद की शपथ लेते हैं। तो वर्तमान में नागालैंड के चीफ मिनिस्टर हैं, मुख्यमंत्री हैं। आगे इनका राजनीतिक सफर किस तरह से रहेगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और इसके लिए रहता है कि न्यूज़पेपर पढ़ते रहिए, अपने देश के जो भी नेता हैं, पॉलिटिशियन हैं, उनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखते रहा करिएगा। और आजकल तो आप देखें स्मार्टफोन का ज़माना है, डिजिटल का ज़माना है, तो आप सभी के बारे में जानकारी इकट्ठी करते रहते हैं, जानते रहते हैं।